उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों के विधासवा चुनाव करीब आ गये हैं इसका एक प्रमान सपानिता खिल इशादव की ओर से दिया गया या बयान भी है कि महात्मा गांधी जवाहरलाल नहरू सरदार पटेल और मुहम्मद अली जिन्ना एक ही संस्था में पढ़कर बैरिस्टर बने और फिर उन्होंने देश को आजादी दिलाई इसका मतलब यही निकलता है कि आजादी में जितना युगदान गांधी नहरू पटेल का था जिसमें बंगाल में हजारों हिंदूओं को मौत के घाट उतार दिया गया था शुकी तब बंगाल में मुस्लिम लीक का शासन था और मुख्यमंत्री थे जिन्ना के करीबी हुसैन सुहुरा वर्दी इसलिए उन्होंने दंगायों को खुली छूट देने के लिए 16 अगस्ट को छुट्टी कर दी नतीजा यह हुआ कि दंगायों ने जम कर कतलेया मचाया अंग्रीजी सत्ता की हिंसा रोकने की अनिच्छा के कारण भी कलकत्ता और आस्पास हिंसा हत्याद उशकर्म और लूट का भीशन नंगा नाच 16 अगस्ट से लेकर 20 अगस्ट टक चला इस भयावह हिंसा से देश हिल गया और विभाजन को टालना मुश्किल वाना जाने लगा आकिरकार ऐसा ही हुआ पता नहीं था कि जिन्ना को गांधी नहरू पतेल के समकक्ष रखने वाले बयान से खिले शादब को क्या हासिल होगा लेकिन यह पहली बार नहीं जब देश में जिन्ना की पैरवी की गई हो कुछ समय पहले अलिगर मुस्लिम विश्व विद्याले एम्यू से जिन्ना की फोटो हटाने की मांग पर विश्व विद्याले प्रशासन के साथ कतित सेक्यूलर तत्वों ने भारत विभाजन के इस सबसे बड़े खलनाय काया का कर बचाव किया था कि उन्हें तो बटवारे के बहुत पहले शात्रसंग की ओर से आजीवन सदस्यता दी गई थी यह एक कुतर की था लेकिन एम्यू शात्रसंग की हट धर्मी के कारण जिन्ना की फोटो वहां सलामत रही अलग मुसलिम देश की जित पकड़ने के पहले के जीवनकाल का उलेक कर जिन्ना की तारीफ करने का काम लाल कृष्णा आडवानी ने भी किया था पाकिस्तान की यात्रा पर गयाडवानी ने कहा था कि जिन्ना का जिक्र एक ऐसे व्यक्ति के रूप में किया जाना चाहिए जो मुसलिम बहुल आबादी के साथ पंथ निर्पेक्ष देश चाहते थे बेशक मुसलिम लीगी बनने के पहले तक जिन्ना खुद को केवल मुसल्मानों का नेता नहीं मानते थे लेकिन बार में वह दो राश्टर सिध्धान के मुरीद बन गये और फिर उनकी जिद से देश का रक्त रंजित विभाजन हुआ मुसल्मानों के लिए एक अलग देश की मांग पर अड़ने वाले जिन्ना को समझने की जैसी भूल लालकृष्ण आडवानी ने की वैसी ही कुछ साल बार भाजपा के एक और बड़े नेता जस्वंत सिंग ने की उन्होंने अपनी किताब जिन्ना इंडिया पार्टिशन इ मचुकानी पड़ी कहना कठिन है कि अखिली श्यादब को ऐसी कोई की मचुकानी पड़ेगी या नहीं जो भी हो जिन्ना के प्रारंभिक जीवन को रेखांकित कर उसका गुणगान करना वैसा ही है जैसे कोई घोटाले बाज महा ठग नीरव मोदी की यह कर बढ़ाई करे कि हुआ एक प्रतिभाशाली हीरा व्यापारी था अत्वा आतंकी बुर्हान वानी को केवल हीड मास्टर के सुन्दर सुशिल बेटे के रुप में चित्रित करने लगे केवल जिन्ना ही देश विभाजन के ऐसे खलनायक नहीं जिनका जब तब गुणगान करने की कोशिश होत में उन्होंने एक जिहादी तराना लिख डाला जिसके बोल कुछ इस तरह थे चीन ओ अरब हमारा हिंदोस्टा हमारा मुसलिम है हम वतन है सारा जहां हमारा इसके बाद 1930 में उन्होंने इलहाबाद में मुसलिम लीग की बैठक में मुसल्मानों के लिए अलग देश का विच को आइडिया ओफ पाकिस्तान के रुप में पढ़ाया जाता है जिन इकबाल को पाकिस्तान का वैचारिक जनक कहा जाता है उन्हें भारत में चाहने वाले कम नहीं 2016 के विधानसवा चुनाव से पहले बंगाल की मुख्य मंतरी ममता बनर जी को अचानक इकबाल याद आ गए 2015 में बंगाल उर्दू अकादमी की ओर से आनन फानन जशन इकबाल का आयोजन हुआ जिसमें ममता सरकार ने इकबाल को मरणो उपरांथ तरानाए हिंद सम्मान से नवाजा पाकिस्तान से यह सम्मा लेने के लिए इकबाल के पोते वलीद इकबाल खास तोर पर कॉलकाता है इकबाल के जन दिन पर देश के कुछ और हिस्सों में उनके सम्मान में तराने गाय जाते है इस तोरान भारत विवाजन का आधार तयार करने में उनकी भूमिका के साथ- कर केवल यह याद रखा जाता है कि वह एक उमदा शायर थे जो जिन्ना और इकबाल की पैरवी करते समय केवल उनके प्रारंबिक जीवन का उलेख करना आवश्यक समझते हैं वहीं सावरकर के शुरुवाती जीवन को भुला कर केवल यह बताना पसंद करते हैं कि उन्हें तो अंग्रेजों से माफी मांगी थी वो सकता है कि अखिलेश अदब की जुबा फिसल गई हो लेकिन यदी वह जिन्ना की पैरवी करना चाहते थे तो यह बहुत ही खतरनाग बात पिछले कई वर्षों से कोई भी हिंदूर सब उदारवादियों की जिर्की महानुभवों के ज्यान और नियाईक तखल अंदाजी के बिना संपन्न नहीं हो पाया है उनकी नजर में यदी करवा चौत और अक्षा बंदन पित्रु सत्तात्मक विवस्था का रूप है तो होली पानी की बरवादी इसी तरह इस वर्ग की नजर में जनली कट्टू पशुआं से करूडता है तो गणिश तुर्थी परियावरन पर आगहात मकर संक्रांती हो या दुर्गापूजा जनमाश्टमी हो या शिवरात्री इनकी लिए हर त्योहार हिंदूओं में लज्जा भाव उत्पन करने का अवसर है हिंदूओं का सबसे बड़ा त्योहार होने के कारण दिपावली विशेश रूप से निशाने पर रहती है अन्यवर्षों की तरह कहीं शासना देश तो कहीं नियाई कादेशों के द्वारा पठाके प्रतिबंधित कर दिये गए है साथ ही खिलाडियों अभी नेताओं और तमाम विज्यापनों के माध्यम से दिपावली जिम्मेदारी से मनाने के संदेशों का ताता लगा है इन संदेशों का नहित अर्थिया है कि हिंदू समाज अपने उठसवों को लेकर गयर जिम्मेदार और ओपरी पक हो है निरंतर प्रचार के द्वारा दिपावली को प्रदूशन से इस प्रकार जोड दिया गया है मानों वर्ष भर के प्रदूशन का कारण कीवल दिपावली के पठाके हो यह सूच कितनी निर्मूल है इसे IIT कानपूर ने 2016 में अपने शोध द्वारा प्रमानित किया था इस शोध में दिपावली के पठाकों को दिल्ली के प्रदूशन के शिर्ष 15 कारकों में भी जगा नहीं मिली थी इसी प्रकार NGT और केंदर प्रदूशन नियंतरन बोर्ड की रिपोर्टों में भी दिल्ली के प्रदूशन में दिपावली के पठाकों का कोई प्रमुक योगदान होने की बात नहीं आई थे परन्तु चाहे सरकारे हो यो परियावरण विद यो फिर NGO और नियायालाय प्रदूशन को नियंतर करने के लिए मात्र दिपावली के पठाकों पर रोक लगा कर सपने अपने कर्तवी की इतिसरी समझ लिया सडकों की धूल वानों का धुआ इमारती निर्मार से जनित गर्द और त्योगी की काईयों कचरा तथा पराली जलाने से उत्पन धुआ कोईला और फ्लाई एश वो मूल समस्या है जो दिल्ली में साल भर प्रदूशन का कारण बनती है परंटु दिवाली के पठाकों के अतिरिक्ट इन कारकों पर किसी की चिंता नहीं दिखाई देती पठाकों पर दुष्परचार का प्रभाव ऐसा है कि नियायाला ने सबसे सुरक्षित माने जाने वाले उस आकसी कारत बोरियम नाइटरेट को प्रतिबंधित किया है जो सबजियों में भी पाया जाता है WHO मानकों के नुसाल भी 700 माइक्रो ग्राम बोरियम नाइटरेट अनुमे है और यह किसी भी देश में प्रतिबंधित नहीं जाहिर है पठाकों जनित प्रदूशन असल चिंता नहीं है बलकि उनका हिंदू ट्योहरों में दखल और हिंदू समाज में अपराद बूद भरने के लिए उप्योग हो रहा है जब ऐसे अभी नेता पठाके नहीं जलाने की अपील करते हैं तो इसका आनन्द लेते दिख जाते हैं तो इन अभियान की वास्तविक्ता पता चल जाती है नियायक और शास्त की अहस्त शेप इसलिए भी अपति जनक है क्योंकि यह सिर्फ हिंदू सवों में ही देखने को मिलता है जो शासन सडकों पर नमाज या लाउड स्पीकर पर अजान रोकने में अक्षम रहा है उसने हिंदूओं के सबसे बड़े त्योहार का उल्लास को चल दिया है कभी आवश्यक धार्मे काचरन तो कभी धर्म के मूल सूत्र जैसे नियाईक सिध्धानतों का हवाला दे कर अन्य मजहबी विवादों में हथ से शेप से इंकार करने वाले नियायाले हिंदू त्योहारों में ना सिर्फ दही हांडी की उचायता कर देते हैं कि भगवान अयप्पा के मूल नैश्टिक प्रामचरी वरत को तोड़ने का फर्मान भी दे देते हैं नियायपालिका के साथ साथ एक्टिविस्ट एंजियों वर्गी चिंता भी हिंदू त्योहारों पर ही व्यक्त होती है टिवि स्टूडियों से लेकर विद्यालियों तक दिपावली नसीहितों का त्योहार बन गया है तो लनातमक रूप से अपने सामाजिक जीवन में बेहद लचीले हिंदूओं से पेक्षा रहती है कि वे पर्वों पर भी आग्याकारी बच्चों जैसा आचरन कर दोगले उदारवाद की कसोटी पर खरे उटरते रहें यहां यहां समझना अवश्यक है कि त्योहारों का हमारे सामाजिक जीवन में अर्थ क्या है बर्ट्रेंड रसल ने से बहुत खुब सूरती से वेक्ष किया है रसल के अनुसार सभ्यता के क्रम विकास में मानव ने पहुच सी पाश्विक प्रवृतियों को दबाया है परंतु साथे इस प्रक्रिया ने शिष्टता के ऐसे मानक गढ़े हैं जिसमें मूल मानव प्रकृति के सीधी साधे मुक्त आजरनन को भी दबाया गया है पर वो त्योहार हमें बिना शर्मिंदा हुए अपने सरल स्वच्छंड मूल प्रकृतिक आजरनन को सिमित समय के लिए ही सही पर वापस जीने काफसर देते हैं उधारन के लिए यदि कोई व्यक्ती ओफिस से निकल कर बाजार में निरत्य करना शुरू कर दे तो वह अटपटा लगेगा परंतु त्योहार के उल्लास में समू के साथ वही निरत्य सहज ही नहीं अच्छा भी लगता है तो हार अमारे जीवन की निरस्ता को तोड़ते हैं उनके हर पालू में तर्क संगती और आदोनिक्टा के तोड़ तरीके ढूड़ना मुर्खता है यह नियमित नहोकर शनिक आच्रण है सभी परिपक्व समाज इस बात को भली भाती समझते हैं इसलिए पश्चिम में टॉमेतीनों जैसे आयोजन भी होते हैं और चुनिंदा मौकों पर जम कर आतिशबाजी भी वहाँ शासन तंत्र भी समझता है कि प्रदूशन पर नियंत्रण वह चुनोती है इससे साल भड जूज कर ऐसा वातावरण दिया जाए इसमें लोग आतिशबाजी जैसे आयोजनों का आनंद ले सकें भारती शासन तंत्र को भी चाहिए कि यदि दिल्ली जैसे शहरों में प्रदूशन बड़ी समस्या बना है तो उसके 27 समाधान खोजे निश्चित ही ध्वनी मानकों का ध्यान रखा जाए परन्तु पठाखों के साथ हर प्रकार के ध्वनी प्रदूशन पर कारवाई हो पठाखों पर पूर्ण प्रतिबंद हुआ तुगलकी फरमान है जो ना कैवल सांस्कृतिक आगात है बलकि एक बड़े वर्ग को रोजगार से वंचित भी करता है 2018 तक शिवकाशी के करीब आठ लाग पठाका उद्यो कारिगरों का रोजगार शिन चुका था यह संख्या पिछले तीन वर्ष में और भी बढ़ गई है पिछले वर्ष 6,000 करो रूपए के कारोबार के मुकाबले इस वर्ष शिवकाशी पठाका उद्यो का कुल कारोबार 3,000 करो रूपए पर सिमटने का अनुमान है शासन में बैठे लोगों को चाहिए कि पठाकों पर व्यावाहारिक और समवीधन शिल रविया साथी वर्ष में एक बार आने वाले हिंदू तीज त्योहारों को त्योहार ही राने दे उन्हें शैक्षणिक प्रयोजन ना वना